Bismillahirrahmanirrahim. Dawn Children Academy students, today I will teach English to Mont Beginner. Students, मैंने आपको आपकी बुक English की पूरी पढ़ा दी है। अम्मी से यूट्यूब खुलवाया कीजिए, रोज़ाना पूरी बुक एक दफ़ा रोज़ पढ़ा कीजिए ताकि आपको पढ़ना आ जाए और पूरी बुक आपको याद हो जाए। English की पोएम्स भी याद किया कीजिए। हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम की जो English की पोएम्स आपकी सिलेबस में दिया है और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन, मैंने जनरल नॉलेज भी आपको यूट्यूब पे पढ़ाई है, सब याद कराया है। Parts of the body, names of the animals and name of vegetables, names of fruits, वो सब भी याद किया कीजिए। यूट्यूब खोल कर खुलवा कर वो ज़रूर याद किया कीजिए। और ये ए टू जेड भी रोज़ याद किया कीजिए। एक दफ़ा मेरे साथ पढ़िए। A capital A capital B capital C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and this Z. A to Z रोज़ाना याद किया कीजिए, पहचान भी कीजिए, लिखना भी आया करे। आप कॉपी पे रोज़ लिखा भी करें, neat and clean hand writing में। अम्मी से नहीं लिखवाया करें, ट्यूशन वाली मिस से या बाजी से नहीं लिखवाया करें, खुद से लिखा करें। आपको लिखना आएगा जब जब आप खुद लिखेंगे। मेरी बात गौर से सुन रहे हैं ना आप? स्टूडेंट्स, अपना होमवर्क जमा करा के जाइए, नया होमवर्क लेकर जाइए। आपकी मिस ने आपको लिखने के लिए दिया है A to O, A B C D E F G H I J K L M N O. A to O आपको लिखने के लिए दिया है, आपको अपनी कॉपी पे लिखना है। इसके अलावा मिस ने आपको देखिए फिल इन दी ब्लैंक्स भी दिए हैं, फिल इन दी ब्लैंक्स भी दिए हैं, वो भी आपको करना है, ठीक है। स्टूडेंट्स, आपको ये ब्लैंक्स फिल करना है। आप देखें ए के बाद क्या आएगा, वो यहाँ लिखिए बी, यहाँ सी, डी आपकी मिस ने लिख दिया है। ई, एफ लिखा हुआ है। आपको क्या लिखना है? जी एच आई यहाँ लिखना है आपको। जे लिखा हुआ है, आपको क्या लिखना है? के L M N O miss ने लिख दिया है। इस तरह ओ तक आपको काम करके लेकर आना है। और ये ला बार बार प्रैक्टिस करिए, रोज़ाना लिखने की, रोज़ाना बार बार प्रैक्टिस कीजिए। स्टूडेंट्स, अपना काम neat and clean hand writing में कीजिए, ख़ुद काम कीजिए, अम्मी से, अब्बू से, बाजी से या अपनी ट्यूशन वाली मिस से ना कराइएगा, ख़ुद काम करें। और अपने सिलेबस में से जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस यूट्यूब पे भी मैंने पढ़ाया है, वो भी आप उसमें से याद कीजिए। और कन्वर्सेशन के क्वेश्चन याद कीजिए, पोएम्स आपकी हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम की जो हैं वो याद कीजिए। आप बिल्कुल खाली नहीं बैठिएगा, आपको इम्तहान देना है, इम्तहान फ़ौरन स्कूल खुलने के बाद इम्तहान होंगे। देखें अगली क्लास में आप इम्तहान दे के जब पास होंगे तब जाएंगे, इसलिए बहुत तैयारी कीजिए ताकि सब बच्चे पास हो सकें। और अम्मी से कहिए आपकी फ़ीस अगर जमा नहीं हुई है तो फ़ीस जमा करा दें।